हेलो दोस्तो, बॉस ओफ इंडियन शेयर बजार में आपका एक बाफिस स्वागत है, आज आप एक ऐसे शेयर के बारे में बात करेंगे, जिसने 10 साल के अंदर-अंदर 18,000 प्लस के परसेंट के रिटर्न अपने शेयर होल्डर्स को दिये, जिसमें प्रमोटर्स के होल्डिंग बी काफी अच्छी है, रिटर्स भी अच्छे है, हम उस शेयर के बारे में फंडामेंटर अनलाइसिस भी करेंगे, तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेश्ट करना चाहूँगा, आप हमारे चैनल Boss of Indian Share Bazaar को एक बार सब्सक्राइब करिए, शेयर क देखाया-7.26, 1week में देखिए 35.26 करेंट, 1month में 68.75 करेंट, 3 months में 78.87 करेंट, 6 months में 60 करेंट, 1 year में 43.35 करेंट, 2 year में 43.95 करेंट, 3 year में −22.84 करेंट, और यहां पर देखिए 10 years जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है 10 years, 10 years में 18,289, 18,290% के return उसने 10 साल के अंदर अपने shareholders को दिये है, मतला अगर किसी ने 10 साल पहले invest किया होगा, तो वो करोड़ पत्री डेफिनिटली बन चुका होगा, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है, जून में, मार्स से जून में, मार्स 20 से जून में, प्रमोटर्स की चेंजिस तो कुछ नहीं किये, इनके जो यहां पर आपको प्रमोटर्स की होल्डिंग है 69.03, फोरें इंवेस्टर ने अपने हिस्सदारी जरूर कम करी है, 3.08 है, 4.43 से 3.08, मुचल फंड की होल्डिंग कुछ नहीं है, इंशॉरेंस की होल्डिंग कुछ नहीं है, इनके होल्डिंग की होल्डिंग 0.06 है, जिन्होंने 0.02 परसें से बढ़ाई है, और नॉन इंस्टेटूशनल इंवेस्टर ने कहते हैं, उन्होंने अपने होल्डिंग 26.50 से इंक्रीज करके 2718, 2783 उन्होंनों कर लिया, तो आईए हम उस शेयर के बारे में बात कर लेते हैं, तो उस शेयर का नाम है, Kaplan Point Laboratories Limited, फार्मा सेक्टर की एक ये कंपनी काम करती है, इसका Laboratories नाम दे रखा तो शाहिए लाब में भी काम करती है, एक बार आप चेक कर लिजिएगा, तो हम मैं आपको बताना चाहता हूं, Small Cap की कंपनी है, अगर ये रिटर्न, अगर इसने 18,000 परलस के रिटर्न, अगर परसेंट के रिटर्न इसने आपको दिये है, तो रिटर्न अगर अच्छे दिये है, तो Small Cap कंपनी की ये ही बात होती है, कि रिटर्न तो देती है बहुत अच्छे, बढ़ अगर गिरती है, तो गिरने में भी वो जवर्दस्त ही गिरती है, तो Small Cap कंपनी में ज़्यादा पैसे नहीं लगाते है, थोड़ा-थोड़ा पैसा लगा सकते हो, और अब एक बार देख सकते हो, तो फार्मा की कंपनी जैसे के आज़ेडी में आपको बता चुका हो, और कोरोना के टाइम में जैसे के अभी चल रहा है, तो कौन सी कंपनी आके बढ़ रहा है, फार्मा, आइटीज यही कंपनी, का बिजनेस, FMCZ यही कंपनी बिजनेस कर रहा है, तो एक बार हम इस company के बात कर ले रहे हैं, तो एक दिन में minus में दिखा रहा है, minus 44.85 का गिरावट है, 7.12, बट अगर आप देखेंगे तो इस दिन का Friday का, Thursday का close इसका 6.29 था, तो ये 6.80 पर लगभग गया भी है, बट उसके बाद इसने लगा था गिरावट दिखाई गी है, जैसे कि आप देख रहे हैं, गिरावट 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 इसके पीछे का एक रीजन है, कि गिरावट क्यू है, क्योंकि कल मंडे को जब मार्केट ओपन होगी, तो मंडे को कल इस company का quarter one के result आने वाले हैं, और operators जैसे की होते हैं, investor होते हैं, वो डर जाते हैं और अपने share बेचना शुतू कर देते हैं, बड़ कल शायद इसके जो आपको यह negative में दिख रहा है, कल आपको यह positive में भी दिखाई दे सकता है, एक बार हम 5 days का देख लेते है, 447, मैं दो 3 अगस को ही 447.45 रुपीज का share था, आज आप देख र देख लीजिए, क्रोना की टाइम पर यह 200 रुपे का, जब यह market crash हुआ था, 200 रुपे का मिल रहा था, तो अगर आप देखेंगे तो लगभा लगभा 600 रुपे के आसपस यह भी trade कर रहा है, तो आप समझ सकते हैं, 400 रुपे पर share के में इस में का बढ़ा है, तो जिसने भी अच्छा का सा इन्वेस्ट किया होगा, अच्छा का सा इस रिटरन भी यहां पर मिल गया होगा, यह तिल देख लीजिए, वन येर का चार्ट देख लीजिए, फाइव येर का देख लीजिए, और आपको एक बार मैक्सिम दिखा देता हूँ, कि 2014 में 4900 रुपे की कंपनी अच्छेशो के असपास है, और इसका अल्टाइम हाइट जो आप देख रहे है, तो अल्टाइम हाई लगबग इसका 733, 735 रुपे का है, चार अगर्ष, 2017 को यह रिजल्ट है, तो अभी यह किस पर चल रहा है, अभी यह चल रहा है लगबग, 585 पर, तो आप देख रहे है इसका जो है, 733 रुपीज, तो लगबग लगबग यह अपने हाई के करीब आता जा रहा है, और अभी इसके रिजल्ट आने के बाद, या फिर अगले कौर्टर के रिजल्ट आने के बाद, तो यह शेयर इस लेवल को जरूर पार कर सकता है, क्योंकि जो इसका मैक्सिमम इसका दे रहा है, 733, तो यहां तक यह शेयर जा सकता है, तो आप इस शेयर में बने रह सकते हैं, फोल कर सकते हैं, क्योंकि काफी अच्छे इसने रिटन दिये, जैसे कि मैंने आपको दिखाया है, 18,000 प्लस के इसने रिटन, अपने शेयर होल्डर को दिये, तो आप इसके इसके बारे में देख सकते हैं, एक बार खुद अपने financial advisor से पूछ सकते हैं, एक बार हम इसका performance देख लेते हैं, तो जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है, 52 वीक लोग, 52 वीक लोग 176, 24 मार्च को ही, 24 मार्च 2020 जब यह pandemic हुआ था, 176 में मिलता है, और इसका 52 वीक हाई, इसने Friday को ही 686 रूपीज का साथ, अगरे 2020 को इसने लगाया है, इसके अलावा इसके deliveries की बात कर लीजे, तो लोगों ने 23.25% की इसमिया पर deliveries उठाई भी है, क्योंकि quarter one के result कल है, तो कल कुछ भी हो सकता है, कल यह share भाग भी सकता है, और अच्छी तरह ही भागेगा जब भागेग है, 2016 में यह company split भी हुई थी, जैसे कि आप दिखाई दे रहे, इसकी 10 रूपे की face value थी, जो की इसने 2 रूपे की कर लिया, इसके 17 में 1.5 रूपीज का dividend दिया है, 18 में भी दिया है, 19 में दिया है, और 2020 मार्च में भी 2 रूपे 10 पैसे का dividend दिया है, इसके इलावा promoters की holding 69.03% कि इसमें कोई बदलाव भी नहीं है, और यहां पर देखिए, सबसे इच्छी बात, कोई भी शेयर, कोई भी शेयर इन्होंने प्लैज नहीं किया है, कोई भी शेयर गिरवीर ही रखा है, क्यों क्योंकि उन्हें पता है कि उनकी company किस तरीके की है, उनके owners को पर विश्वास ह और यह company अगर आगे बढ़ी और आगे बढ़ेगी, इसलिए companies ने देखिए, जैसे कि बहुत सारी companies होती है, जो अभी अपना share holding pattern ही घटाते जारी है, मतला अपने share बेशते जारी है, कम करते जारी है, इसने अपने share as it is रख रखे हैं, तो कुछ ने कुछ इसमें बात होगी और यह काफी अच्छे performance दे सकती है, जैसे कि इसने already show भी किया है, एक बार हम इसके balance sheet की तरफ देख लेते हैं, तो जैसे कि आपको देखा ही दे रहा है, 2016 में 109 crore के reserves थे, फिर इसके बाद 184 हुए, फिर 277 हुए, 410 हुए, और 2020 मार्स 2020 में इसके जो रिजर्स है, 584.78 crore क इसके reserves, मालब reserves continuously इसके बढ़ता जा रहे है, एक बार debt की बात कर लेते हैं, जैसे कि आपको यह सामने दिखा ही दे रहे है, पहले 2016 में 73 lakh का debt हुआ करता है, फिर 48, 32, 28 और अब जो इसका debt है, 0.28 lakh रुपीज का, मालब 28 lakh रुपीज का इसके ओपर debt है, जब चाहें तब उता सकते है, 28 lakh रुपीज इस कंपनी के लिए, कोई बड़ी बात भी नहीं है, और शायद उतार भी दिया हूँ, हमें के बता हूँ, तो यही मैं आपको बताना चाहता हूँ, कि debt reduce होता जा रहा है, रिजर्व इसके बढ़ता जा रहा है, चार्ट पैटर्न बहतरीन है, रिटरं 1.27 करोर रुपीज के रिजर्व के कैश and bank balance इस कंपनी के पास है, तो जैसे कि मैं आपको बता चुक हूँ, यहाँ पर यह देख लिजिए, जेतने लंबे टाइम के लिए आप किसी कंपनी पर भरुशा रखेंगे, लॉंग टर्म के इंवेश्मेंट बनेंगे, तो डैफिन आपको बता चुक हूँ, कि 7, 718, 730 रुपे का इसका maximum है, अभी 585 पर यह चल रहा है, तो इस लेवल को शायद यह बहुत जल्दी बिरीच भी कर जाएगी, हो जल्दी यह यह तक पोज़ भी जाएगी और अपना एक new high, all-time का high यह बना लेगी, तो यही आप कल इसके quarter one के result है, शायद यह बहुत अच्छा performance करें कि और इसका share, 700 पर हम देख सकते हैं, तो आप एक बार देख सकते हैं, एक बार जा सकते हैं, fundamental analysis खुद कर सकते हैं, और इस company के बारे में देखने के बाद, आप इसमें invest भी कर सकते हैं, छोटी-चोटी quantity के साथ भी invest कर सकते हैं, जैसे जनको अच्छा खाजा profit होए, तो profit बुक करके निकल भी सकते हैं, तो आज आज की वीडियो हम इहीं पर इसम अप करते हैं, थैंकी सो मट, बट वीडियो बंद करने से पहले, फिर एक बार परश करना चाहूँगा, Boss of Indonesia बजार हमारे चैनल को, सब्सकाइब करिए, शेयर करि वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, थैंकी सो मट, God bless.